Hey guys, very good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आप एसएससी का कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं ना, एमटीएस, cgl हो गया, सीएचएसएल हो गया और एसएससी जीडी हो गया, कोई भी होता है ना, स्टेनो हो गया, कुछ भी का तैयारी कर रहे हैं ना, तो this session is going to be very very important for all of you. क्योंकि पता है, मतलब लेवल ना देखो, पैटर्न सबका सेम रहता है, लेवल अप डाउन रहता है। सीजीएल है तो थोड़ा सा टफ पूछेगा, बाकी एमटीएस से थोड़ा सा लो पूछेगा। इसलिए मैं हर एक तरह का क्वेश्चन का ना मतलब मिक्सचर लेकर के आता हूँ, ताकि आपको एक एक नंबर जो है ना, यहाँ पे एक एक नहीं, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है एसएससी में, ठीक है, सीजीएल में। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना है कि एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत अहम रोल निभाएगा, है ना। तो बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आ, सेशन के अंदर बने रहना। ज़्यादा लंबा सेशन भी नहीं होता है, हार्डली पाँच से या दस मिनट के बीच में ही रहता है। अप्रॉक्स, अप्रॉक्स क्या, एकदम एग्जैक्ट तीन क्वेश्चन, दस क्वेश्चन रोज़ का मैं लेकर के आता हूँ, ठीक है। और लेवल हाई है, ऐसा नहीं है कि देखो रीजनिंग तो होता आसान है, लेकिन पता है क्लिक हो गया तो अच्छी बात है, नहीं तो पता है चला कि एकदम टाटा फिश हो गया एकदम। चलिए सेशन का शुभारंभ करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। सफलता की यात्रा में धूप का बहुत महत्व है, क्योंकि छाँव मिलते ही ना कदम रुकने लगते हैं, है ना। ये तो रियल लाइफ में होता है। चलिए आप लोगों के सामने सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा। देखो ऐसा क्वेश्चन आते ही आपका क्या रवैया होना चाहिए। यहाँ पे देखो, ठीक है, जैसे बॉक्स को 41 लिखा जा रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, ऐसा रहे ना, तो सबसे पहला काम आप क्या करो कि जो भी लेटर है ना सबको जोड़ लो। जोड़ लो मतलब बी होता है, दो पे होता है, ओ होता है, पंद्रह पे होता है, एक्स होता है, चौबीस पे होता है, चौबीस पंद्रह उनचालीस से दो क्या आ गया इकतालीस। मतलब चेक करने पे आपका यही पता चल रहा है कि सबको जोड़ने पे आ रहा है। इसको भी जोड़ लेते हैं, सोलह एक सत्रह तेरह तीस हो गया, ठीक है। वैसे ही कैट को जोड़ेंगे तो बीस एक इक्कीस और तीन क्या हो जाएगा चौबीस एकदम। देखो कहने के लिए इक्कीस सेकेंड है यहाँ पे। इस तरह का क्वेश्चन है, देखो एवरेज बना कर किसी में आपका चालीस सेकेंड भी लग सकता है, किसी को करने में पाँच सेकेंड भी लग सकता है। तो ये ऐसा है ना, जो उसमें कम लग रहा है उसमें कम लगाना है, जिसमें थोड़ा सा लेंदी पूछ देता है, क्योंकि जरूरी नहीं ना कि सारा क्वेश्चन देखते ही क्लिक हो जाए, है ना। तो ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखना चाहिए। हाँ, ये किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है एक्चुअली कि दी गई समरूपता के आधार पर नहीं दिया गया है, ठीक है, जैसे और या फिर आ, क्या कहना है, मतलब यहाँ पे सिंपल सा बात है, पुस्तक है ना, अब पुस्तक का अध्याय से क्या रिलेशन है, वैसे ही रिलेशन यहाँ पे कार का बाकी चीज़ से होना चाहिए। देखो तो पुस्तक के अंदर अध्याय होता है, अध्याय मतलब क्या होता है चैप्टर। तो वैसे ही कार के अंदर क्या होता है, शेयरिंग होता है कि नहीं होता है पता नहीं, कॉकपिट ही है तो पैदल, यहाँ पे स्टीयरिंग होता है कार के अंदर, है ना। तो इस तरह से आपको क्लिक एकदम जरूर करवा लेना है ना। राहुल ने कहा, क्या कहा भाई, कि यह लड़की, कोई किसी लड़की के बारे में राहुल बता रहा है कि यह लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है, ठीक है। तो राहुल का उस लड़की से क्या रिश्ता है, देखो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आ गया। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन देखते हैं, धुआं धुआं उड़ाना है कैसे। देखो राहुल कहता है, ठीक है, कि मेरी माँ, तो मान लेते हैं यहाँ पे राहुल है, ठीक है, और जैसे मेरी राहुल मेरी माँ, यह लड़की मेरी माँ, मतलब ऊपर राहुल के ऊपर की ये कौन हो गई, राहुल की माँ हो गई, माँ के पोते। देखो माँ के पोता कब हो सकता है, जब राहुल का बेटा होगा तभी ना होगा, ठीक है, पोते की पत्नी है, मतलब इसकी वाइफ है, ठीक है। कौन? यह लड़की, ठीक है, यह लड़की जो है राहुल के माँ के पोते की पत्नी है। तो राहुल का, राहुल जो है उस लड़की से कौन संबंधित है? राहुल, देखो यहाँ पे तो नाम है तो राहुल, देखो कई बार क्या होता है ना कि नाम को लेकर के जेंडर क्लियर नहीं रहता है, लेकिन यहाँ पे क्लियर है एकदम, ठीक है। तो राहुल जो होगा ये कौन हो सकता है, ठीक है, राहुल जो ये लड़की का क्या होगा, तो ये आपस में हस्बैंड वाइफ है, तो इसका ये है क्या है, पति है ना, मतलब पापा है, तो क्या हो जाएगा, राहुल कौन होगा, ये हो जाएगा ससुर, ठीक है, कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा ससुर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ, है, इस ये भी ब्लड रिलेशन में ही आता है। जैसे यहाँ पे क्या, माही अपने पति के पिता के इकलौते भाई से मिलने उसके घर गई, माही किससे मिली? सिंपल सा होता है, देखो माही अपने पति, तो मान लेते हैं यहाँ पे माही है अपने पति, ठीक है, माही का पति के पिता के इकलौते भाई, के इकलौते भाई, ठीक है, इससे मिलने गई थी। कौन? माही। तो माही किससे मिलेगी? तो ये, अच्छा ये कौन है, ये तो माही का ससुर हो गया, तो ससुर का भाई भी तो ससुर ही होगा ना, तो वही क्या हो जाएगा, माही किससे मिलने गई थी, तो उसके अपने ससुर से मिलने गई थी, ठीक है। देखो ये रहा ना कैलेंडर का क्वेश्चन, इसको बनाने टाइम में आपको क्या करना है ये मैं बता रहा हूँ, सबसे बेस्ट तरीका। देखो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है ना कि दो फरवरी है ना, दो फरवरी 2011 को जन्म हुआ था फिरोजा का, आदेश का जन्म पाँच सौ बावन दिन बाद हुआ था। देखो तो अगर इसमें से अगर हम तीन सौ पैंसठ दिन घटा लेते हैं तो तीन सौ पैंसठ दिन तो एक साल होता है ना, ठीक है। मतलब अगर हम दो फरवरी 2012 तक देखें पहले, तो उसमें से पाँच सौ बावन में से अगर तीन सौ पैंसठ घटाते कितना आता है, बारह में से पाँच घटा है तो आ गया सात, ये हो गया चौदह में से छः घटा तो आठ, ये हो गया एक, ठीक है, एक सौ सतासी दिन रेस्ट बचा, ठीक है। एक सौ सतासी दिन लगभग कितना महीना होता है, छः महीना होता है ना, छः महीना, ठीक है। तो रेस्ट एक सौ सतासी। तो अब हम चलो फरवरी में ना, अच्छा एक बात बताओ, 2012 जो होगा तो लीप ईयर होगा, तो फरवरी उनतीस दिन का होगा, तो इसमें सेकेंड फरवरी के बाद कितना दिन रेस्ट बचेगा, उनतीस दिन, और ये हो गया फरवरी, फिर हो गया मार्च, फिर हो गया अप्रैल, फिर हो गया मई, फिर हो गया जून, जून के बाद क्या हो जाता है कितना, पाँच महीना, और फिर ये हो गया एक हो गया, अरे यार ये तीस दिन होगा जून, और फिर हो जाएगा जुलाई, ठीक है। चलो छः महीना हो गया ना, सबको जोड़ते हैं, एक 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 दो, दो एक तीन, तीन नौ कितना हो गया बारह, ठीक है, बारह हो गया। अब आगे क्या दिया हुआ है, बारह बारह ही बारह, अच्छा हाँ ये है ना, नौ एक दस, दस दो बारह, फिर आ जाएगा, बाकी जोड़ते हैं तो तीन एक चार, तीन सात, तीन दस, तीन तेरह, तीन सोलह, सोलह दो हो गया अट्ठारह, मतलब एक सौ बेरासी दिन तो इसमें से घट गया ना। और यहाँ पे बचा कितना है एक सौ सतासी दिन ना, इसका ऑप्शन गलत दिया हुआ है, ठीक है। तो क्योंकि अगर इसमें से हम कहाँ तक अभी पहुँच गए हैं, जुलाई तक पूरा ख़त्म हो गया, ठीक है। तो अब कौन सा मंथ शुरू होगा, अब मंथ होगा अगस्त शुरू, तो एक सौ बेरासी इसमें से घटा लेंगे तब क्या बचेगा, मतलब पाँच दिन और बचेगा ना। तो यहाँ पे क्या पाँच अगस्त दो हज़ार बारह इसका सही आंसर होना चाहिए, है ना।
थोड़ा सा ये लेंदी पूछ देता है। हाँ, एक इस तरह का भी क्वेश्चन कई बार पूछ देता है कि 11 अक्टूबर 2018 को अगर गुरुवार है, है ना, 11 अक्टूबर 2018 को गुरुवार है तो 22 फरवरी 2019 को आ, कौन सा दिन होगा। देखो सिंपल सा बात है, अगर अक्टूबर का बात करते हैं तो अक्टूबर में आ, ये कितना दिन हो जाएगा, अभी बाकी है। अक्टूबर कितना दिन का होता है, इकतीस दिन का होता है, तो इकतीस में से अगर ग्यारह इधर ख़त्म हो गया तो कितना बचेगा, बीस बचेगा। अक्टूबर हो गया, फिर नवंबर हो गया तीस, नवंबर के बाद दिसंबर हो गया, दिसंबर के बाद कितना हो गया, आ, फिर हो गया जनवरी हो गया, बाईस फरवरी तक है ना, फिर उसके बाद बाईस फरवरी जोड़ दो, ठीक है, सबको जोड़ लो, दो एक तीन एक चार और चार चार का चार हो गया यहाँ पे आ गया, फिर दो और तीन पाँच तीन आठ तीन ग्यारह टू हो गया तेरह, ठीक है, एक सौ चौंतीस, ठीक है, मतलब एक सौ चौंतीस दिन हुआ ना। अब क्या करना है, एक सौ चौंतीस में ना सात से भाग कर देना है, तो शेषफल कितना आएगा, जैसे सात से करेंगे तो उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस होता है ना, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस मतलब उन्नीस बार में ख़त्म हो जाएगा, रिमाइंडर बचेगा एक बचेगा, ठीक है। तो एक दिन इसमें जोड़ देना है, गुरुवार में एक दिन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, शुक्रवार है ना ऑप्शन, शुक्रवार सही आंसर हो जाएगा, है। तो यही तरीका आपको अपनाना है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे जैसे कहा जा रहा है नेक को अगर ये लिखा गया है, लॉजिक क्या लगा हो सकता है, जरा सोच के बताओ, एकदम पानी पी लोगे एकदम, है ना, पीना है तो पी लो भाई। यहाँ पे देखो नेक को क्या, नेक एन का उल्टा क्या होता है एम, ठीक है, तो एम प्लस वन, ई का उल्टा क्या होता है वी, तो वी प्लस वन, ठीक है। सी का उल्टा क्या होता है एक्स, एक्स प्लस वन, के का उल्टा क्या होता है पी प्लस वन, ठीक है। ये वाला लॉजिक यहाँ पे लग रहा है। तो कॉक का देखेंगे तो कॉक का उल्टा क्या, सी का क्या होता है एक्स, तो एक्स में वन जोड़ेगा तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा वाई, ठीक है ना। तो ये दोनों तो आपका पहले ही खत्म हो गया। ओ का क्या होता है उल्टा एल, एल प्लस क्या होता है वन, एम होता है, वाई एम वाला क्या है, यही वाला सीधा आपका सही आंसर हो जाएगा, है ना। लॉजिक पकड़ना है। हाँ, एक इस तरह का भी क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, इसको अपना आपको क्या कैसे करना चाहिए। देखो यहाँ पे ना साइन दिया हुआ है ना, ऐसा नहीं कि यहाँ ये बिना किए हो सकता है, यहाँ पे तो आपको लिखना ही पड़ेगा। जैसे आप क्या कहा जा रहा है कि जैसे चालीस पाँच, ठीक है ना, ये तो आपको कंप्यूटर पे दिखेगा ना, ठीक है, तो फटाफट कॉपी पे इसको नोट कर लो, ठीक है, बाईस और पच्चीस। तो यहाँ पे गुना का अर्थ क्या होता है, गुना का अर्थ होता है भाग, ठीक। उसके बाद घटाव का अर्थ क्या होता है, घटाव का अर्थ होता है गुना, ठीक है। फिर उसके बाद है प्लस, प्लस का अर्थ होता है माइनस, और उसके बाद क्या है भाग का अर्थ क्या होता है, भाग का अर्थ होता है प्लस, ठीक। चलो इससे भाग करेंगे कितना आ जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस, आ गया आठ, आठ में छः से करेंगे तो आ जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस में अगर पच्चीस जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ पाँच तेरह, चार दो छः एक सात, तिहत्तर में से अगर इतना घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस घटाएंगे तो आ जाएगा एक और पाँच, इक्यावन इसका सही आंसर हो जाएगा। हो सकता है किसी क्वेश्चन में थोड़ा सा कम टाइम लगे, किसी में ज़्यादा टाइम लगे, तो ऐसा तो होता ही है। चलो ऑड वन आपको चुनना है, यहाँ पे क्या हो सकता है, दो तीन छः एक एक छः और सात दो, क्या हो सकता है? लॉजिक बताओ एकदम। देखो यहाँ पर सारा लॉजिक फेल हो सकता है, हो सकता है आप इसमें दस मिनट भी लगा दे, आपको लॉजिक ना पकड़ाए एकदम, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है, देखो दो गुने तीन क्या हो सकता है, छः, छः गुने एक हो सकता है छः, एक गुने छः हो सकता है छः, मतलब इस सबको आपस में गुना करने पे छः आता है। लेकिन इसको देखो, इसको करेंगे तो आ जाएगा चौदह, तो यही आपका ऑड वन हो गया, है ना। नेक्स्ट है यहाँ पे जैसे A B C M N O C D S T का अगर यहाँ तक पहुँच गया ना तो एक प्यारा सा कमेंट आप जरूर कर दो, है ना, कि लेवल कैसा लग रहा है, है ना। क्वेश्चन का लेवल है ना एकदम दिमाग हिलाने वाला एकदम। और पहली बार देख रहे हैं सर तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, एकदम टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। रीजनिंग में गारंटी लेते हैं फुल आउट ऑफ फुल का, एक भी पॉइंट में भी मार्क्स नहीं कम होगा एकदम। इतना सारा पैटर्न, इतना सारा ये कराएंगे ना कि आपका दिमाग में एकदम क्लिक हो जाएगा। जैसे ए बी सी, आपका लॉजिक यहाँ पे क्या हो सकता है, आप बहुत कुछ सोच सकते हैं। देखो यहाँ पे लॉजिक क्या है ना, ऐ-, ऐसे तो कहेंगे सब लगातार है A B C M N O C D S T U, ये भी नहीं कर सकते कि सब में वॉवेल है, एक वॉवेल है दो कॉन्सोनेंट है। यहाँ पे लॉजिक क्या है पता है, ये भी वॉवेल से एंड हो रहा है, ये भी वॉवेल से मतलब ख़त्म हो रहा है, मतलब लास्ट लेटर क्या है वॉवेल है, इसमें क्या है पहला लेटर वॉवेल है, इसीलिए आपका पहला नंबर इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा, है ना। तो गाइस ये रहा अच्छा आज का सेशन, कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर लिख के बताएं। जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट।